खरीफ सीजन अपने पीक पर है। इसके साथ ही खरीफ सीजन की मुख्य फसल धान की कटाई भी शुरू हो गई है, जिसे देखते हुए पंजाब सरकार ने 1 अक्टूबर से धान की खरीद प्रक्रिया शुरू कर दी है। वहीं धान खरीदी प्रक्रिया शुरू होने के बाद किसान भी मंडियों में अपनी फसल लाने लगे हैं। हालाँकि पहले दिन धान खरीद प्रक्रिया को लेकर किसानों का रुझान धीमा रहा। मसलन राज्य के 23 जिलों में से आधा दर्जन जिलों में पहले दिन धान की आवक नहीं हुई। राज्य में धान खरीदी के लिए इक्कीस सौ तिरपन मंडियों को अधिसूचित किया गया है, जिसमें से पहले दिन आठ फीसदी मंडियों में ही धान की आवक देखने को मिली। पहले दिन एक सौ अठहत्तर मंडियों में ही धान की खरीदी हुई है। पंजाब में धान खरीदी के लिए कुल इक्कीस सौ तिरपन मंडियां हैं, जिसमें अठारह सौ सात चार अधिसूचित और तीन सौ उनचास अस्थायी अधिसूचित है। वहीं शनिवार को धान खरीदी के पहले दिन पंजाब में 12,000 मीट्रिक टन धान की खरीदी की गई है। पंजाब में शनिवार से शुरू हुई धान खरीदी प्रक्रिया के तहत मंडियों में पटियाला जिले में सबसे अधिक आवक देखने को मिली है। पटियाला जिले में फसल की कटाई सबसे पहले हो रही है। आंकड़ों के अनुसार शनिवार को पटियाला जिले में सबसे अधिक इक्यावन सौ अट्ठाईस मीट्रिक टन फसल मंडियों में पहुँची। इसके बाद होशियारपुर में चौबीस सौ सतानवे मीट्रिक टन, तो मोहाली में तेईस सौ छियालीस और तरन तारन में सत्रह सौ तीस मीट्रिक टन फसल मंडियों में पहुँची है। वहीं जालंधर में तेरह सौ उनतालीस मीट्रिक टन तो फरीदकोट में एक हज़ार तीस मीट्रिक टन मंडियों में फसल देखने को मिली। बाकी बचे हुए ग्यारह जिलों को केवल बीस मीट्रिक टन और सात सौ सैंतीस मीट्रिक टन के बीच ही फसल मंडियों में आती हुई दिखाई दी है। वहीं आपको बता दें कि पटियाला के पिलखानी गाँव में किसान जो अपनी फसल लेकर धान की पहुँचे थे, उसका भुगतान उनको चार घंटे के भीतर किया गया। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले मंत्री लालचंद कटारूचक ने बताया कि पटियाला जिले के पिलखानी गाँव के रहने वाले किसान जो धान लेकर आए थे, उनकी खरीद के पहले दिन उनका भुगतान उन्हें कर दिया गया। उन्होंने कहा कि खरीद के चार घंटे के भीतर विभाग ने सीधे उनके बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर कर दिए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि राजपुरा मंडी में शनिवार से ही खरीदी गई धान की उठान शुरू हो चुकी है। धान की अधिकांश फसल पकने के अंतिम चरण में है और आने वाले सप्ताह के दौरान मंडियों में फसल की अधिक भीड़ देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.